हेलो फेंड्स एनाइयोस डियलेट के बच्चों के साथ बहुत बड़ा गेम हो रहा है यह तो इसमें कोई भी डाउट नहीं है पहले इन लोगों को जो है एनाइयोस डियलेट करवाया गया थी और एनाइयोस मानने हैं हर जगा पे और यह आप अगर गूगल पर भी सर्च जा चीजे आपको देखने को मिलीगी तो नाइयोस से जब डियलेट करवाया गया बच्चों को भी यह लगा कि सरकार कर रही है सरकार अगर कर दिया गया करने को तो उनके पास कोई रास्ता नहीं वचा था उन्होंने डियलेट किया इस तरह की चीजे जो है निकाली गई जिसम उस पर भी क्वेश्चन उखाया जा रहा है कि वो भी इनका मानने नहीं है यह सारी चीजे क्या चल रही है पता नहीं कैसे जो है नाइयोस डियलेट को पूरा एकदम खतम करने की जो है एक तरह से साजिस हो रही है चले इस पर बात करेंगे साथ ही साथ अभी जो है आप सभ अभी नाइयोस अभरतियों के पास एक फिर से नया औसर मिला है में चार्टी से मिलने का क्योंकि अब नया जो एजुकेशन मिनिस्ट्री बनेगा उसमें आप लोगों के लिए बहुत सारे फोप बहुत सारी उमीदे हैं लेकिन वहां पर सही तरीके से प्रिजेंटेशन करन जरूरी है तो इन सब पर भी बात होगी क्या क्या चीज़ें इसमें चल रही है तो फ्रेंट्स चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यहां पर एना इस डेलेट के दर से रिलेटेड हर इंफरमिशन आपको दी जाती है देगे सबसे पहले कोई भी इस योगिता के साथ देश में कहीं भी नौकरी के लिए आवेदन कर सकता है यह इतना क्लियर शब्दों में लिखा हुआ है फिर कैसे एना इस डेलेट के बच्चों को हटा दिया गया है और यहां पर आप देख रहे हो किसका पिक्चर है अगर मन में किसी के आप थो खतम हो जाता है तो इन सभी चीजों को देखने के बाद एका जो भी ऑनाईस से डेलेट किया है इसा नहीं कि पेवकुफी ने कर लिया है या जबरदस्ती उसको मतलब ऐसा था कि कुछ बताया नहीं गया या फिर उसने चान भी नहीं की सब कुछ करने के बाद बच कुर्स है 18 इंस का कॉर्स बताया जा रहा है ये लेकिन यह अपको आपको दिखाई दे रहा है कि यह खिले और लिखा हुआ है ये दो साल का कोर्स है इन फैक्ट आप लोगों को जिन-जिन हुआ यहां पर आप देखो रजिस्ट्रेशन के लिए एनायोस की वेबसाइट यह सारी चीज़े बताएगे थी 4500 लगेगा यह लगेगा वो लगेगा और आज जिन्होंने एनायोस से डिलेट किया और उसके बाद उन्होंने तेट इग्जामनेशन दिये हैं अब उनको इन्वैलिट करार कर दिया गया है कि वो इन्वैलिट है क्यों इन्वैलिट है पूरा एक पोस्टर यहां पर आप देखिए रूल रेगुलेशन निकाला जा रहा है तू यह सारी चीज़े जो है डाली जा रही है कि फिर वो आगे दो साल का अगर कोर्स नहीं है तो आर्टी एक्ट के अकॉर्डिंग जो है वन टू फाइप में परहाने के लिए सिर्फ तू यह डिप्लोमा वाले ही वैलिड है तो यह तू यह डिप्लोमा नहीं है हर जगा कोश्चन यह 18 महने पर आकर के रूप जा रहा है लेकिन 18 महने का यह कोर्स है नहीं हम क्यों एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ठारा महने का यह कोर्स है इसमें हमारा six months जो है internship भी एड है तो अभी जो time बन रहा है उसके according जो है MHRD पर pressure बनाना जरूरी है और यह सारे proof है आप लोगों के पास ऐसा नहीं है कि आप जो है ऐसे ही उट करके चले अब यह बात समझ लो क्योंकि यहां पर question अब आपके जो है Tate के उपर भी उठाया जा रहा है कि आपका Tate qualified ने मतला आपका Tate जो qualified यह है वो valid नहीं है ऐसे ऐसे question भी आ रहे है तो आप लोगों को अब यह समझना होगा कि जो NIOs DLA है आप उसको जो है जब ही भी कोई vacancy आत है तो आपको जो है उन योगताओं में अपने आपको शामिल करवाना होगा मतलब हमें यह करना है कि हमें भाई जो भी job या vacancy आ रही है उसमें अगर two years diploma लिखा हुआ है तो और करके याथवा करके NIOs DLA भी जो है लिखा हुआ रहे तो फिर कोई question नहीं होने वाला है तो इ कि आपने जो है एक तरह से यह नहीं बोलेंगे कि ऐसा हुआ वैसा हुआ उस politics में हम नहीं जाएंगे बट जरूरी जरूरी था यह सारी चीज़े होना अब आप लोग जो है वहां पर जाकर के अपनी बात रखिए अपने numbers बताईए हम 14 lakhs है हम 14 lakhs प्लस जो है candidate है जो कि सफ इया करोगे तो सफर हम कर रहे है आजकल कर किया है आजकल का यहीं किया है जो भी वेकेंरे की जिए इस निकलती है उस में जो है शामिल ठील जाए UNIOS DLA को, अब इसके लिए जो है तैयारी की जा रही है, किस तरह से MHRT से मिलना है, कब मिलना है, कितने लोग जाएंगे, ये सारी चीजों पे काम स्टार्ट हो चुका है, जैसे ही अपडेट आएगा आपको बताया जाएगा, लेकिन अब ये एक 29 जुलाई वाला TP है, वो ट्रांसफर पेटिशन तो रहे गए, अब इस सरकार में ये थोड़ा उथल पुथल तो हुआ ही है, तो उस उथल पुथल का फाइदा आपको लेना है, क्योंकि कहीं न कहीं सरकार से कुछ ना कुछ तो चूख हुई थी, जो आप लोगों की नाराजगी थी, या और भी सरकार समझेगी कि हाँ ये गलत हुआ है और अभी मौका है तो कि आप लोगों को अपनी बातों को रख देना है, तो ये काम जल्दी होगा उतना जादा अच्छा रहेगा, तो इस से रिलेटेड जैसे कोई अपडेट आएगा बिलकुल हम आपको बताएंगे, अब ये जी के फोटो के साथ ये जो है अनौस्मेंट किया गया था जिसमें नौकरी के बारे में भी बात कही गए थी, दो साल डिप्लोमा के बारे में बात की गए थी, और इन सभी चीजों के उपर ही रिजेक्शन जो है, मिला हुआ है ना इस जेलेट को, तो ये लेटर भी बहुत इंपोर्टेंट है और ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स कठा करने हैं और एक अच्छा टीम बनाना है, सभी लोगों से सला मसौरा कर लीजिए, जितने लोग इसमें लगे हुए ताकि हर कोई अपना सजेशन दे कहीं से कोई चूप ना हो, और फिर वहाँ पर जाकर कितनी बात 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 जा कर दे कहीं हो